अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं रेशमा। मैं वेलकम करती हूं आपका tammos kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चिकन के पकोड़े। Super crispy and super delicious chicken के पकोड़े बनेंगे। फ्रेंड्स, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल tammos kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं हमने इसे बनाया कैसे है। यहाँ पर हमने लिए हैं 600 ग्राम चिकन। चिकन को धोकर सारा पानी निथार दिए। वन फोर टीस्पून नमक डालेंगे, वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, वन फोर टीस्पून डालेंगे चाट मसाला, वन फोर टीस्पून चिकन मसाला डालेंगे, जीरा पाउडर वन फोर टीस्पून से थोड़ा सा कम डाली, वन फोर टीस्पून से कम डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें डालेंगे अजवाइन, हम डालेंगे वन फोर टीस्पून, इसे थोड़ा क्रश कर कर डाली हूँ। और साबुत धनिया को हमने दरदरा सा कूट लिए हैं, वन टेबल स्पून डाल देंगे। लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून डाल देंगे। इसमें डालेंगे हरी धनिया, हरी मिर्च, रेड फूड कलर का इस्तेमाल की हूँ। इसमें डालेंगे एक नींबू का रस और इसे हम हाथों से मिक्स कर लेंगे। हमने हरी मिर्च तीन काट कर डाले हैं, बारीक चॉप कर कर हरी मिर्च डाली हूँ। आप चाहे तो दरदरा कूट कर डाल सकते हैं। थोड़ी सी हरी धनिया और मिर्च को थोड़ा कूट कर डाल दीजिएगा। इसमें डालेंगे एक अंडा। सारे मसाले हमने चिकन पे लगा लिए हैं। एक अंडा डाल देंगे, फिर मिक्स कर लेंगे अच्छे से चिकन में और इसे रख देंगे 20 मिनट के लिए। मिनिमम 20 मिनट तो रखना है फ्रेंड्स, कम से कम इसे 20 मिनट रखिए। अगर आपके पास वक्त है तो एक घंटा रख सकते हैं। इसे ओवरनाइट भी रख सकते हो फ्रेंड, जितना रखोगे उतना टेस्ट अच्छा आएगा। अब इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर, थ्री टेबल स्पून फुल भरकर हमने कॉर्नफ्लावर डाले हैं और two tablespoon and half tablespoon हमने इसमें डाले हैं बेसन, यानी तीन चम्मच फुल भरकर डालिए इसमें कॉर्न स्टार्च और दो और आधा चम्मच इसमें बेसन डालना है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हमें इसे रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। हमने तेल रखे हैं साइड में गर्म होने के लिए। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे। ये देखिए तेल गर्म हो गया, इसमें हम एक एक पीसेस डाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये चिकन पकौड़े की रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए देखिए, जैसे हम chicken pakoda अंदर डालेंगे तुरंत इसे फ्लिप नहीं करना है। अच्छे तरीके से एक साइड से फ्राई होने दीजिएगा, फिर इसे आहिस्ता आहिस्ता कर कर पलटी कर दीजिए, यानी कि फ्लिप कर दीजिए। दोनों साइड से हम चिकन पकौड़े को अच्छे तरीके से क्रिस्पी होने तक के फ्राई करेंगे। हम इसे दो बार फ्राई करने वाले हैं फ्रेंड्स, इसलिए इसे हम डायरेक्टली ज़्यादा क्रिस्पी होने तक के फ्राई नहीं करेंगे। थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो निकाल लेंगे। अब हमने इस तरह से सारा चिकन फ्राई कर लिए हैं और उसी तेल को हम दोबारा गर्म करेंगे फ्रेंड्स। अच्छे तरीके से तेल गर्म हो जाएगा, फिर इसमें हम डाल देंगे सारा फ्राई किया हुआ chicken. Street style chicken pakora बना रहे हैं फ्रेंड्स, इसलिए मैं कलर का इस्तेमाल की हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो कलर स्किप कर सकते हो। अगर आप लाइक नहीं करते हैं कलर को तो हटा दीजिएगा। अब देखिए हमने इसमें चिकन ऐड किए हैं तो थोड़े से बबल्स आने लगे हैं और जैसे ही बबल्स कम हो जाएंगे हमारा चिकन भी क्रिस्पी हो जाएगा। लेकिन जब आप चिकन एक साथ में ऐड करोगे तो कढ़ाई बड़ी होनी चाहिए फ्रेंड्स। यहाँ मेरी छोटी कढ़ाई है और जब हम छोटी कढ़ाई में चिकन ऐड करते हैं तो उसकी कोटिंग निकल जाती है, इसीलिए आपको बड़ी कढ़ाई में इसे एक साथ फ्राई करना होगा। अगर नहीं है तो थोड़ा थोड़ा कर कर छोटी कढ़ाई में फ्राई कर सकते हो, लेकिन ये बहुत ही टेस्टफुल बना था फ्रेंड्स। इसे ट्राई ज़रूर करिएगा मेरे कहने पे और मुझे कमेंट कर कर बताइए कैसा लगा ये चिकन पकौड़े का टेस्ट। रेसिपी ट्राई ज़रूर करिए फ्रेंड्स। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.